इस मूवी में गैंग्स्टर एक लटकी को देखता है पर इन दोनों में लड़ाई हो जाती है इसके बाद गैंग्स्टर इसे हमेशा के लिए फसा लेता है ये एक अजीब ही तरह की लव स्टोरी है तो चलिए इसे एक्स्प्लेंग करना स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा मेन कैरेक्टर हान रस्टे से जाता हुआ दिखता है उससीटे में आता है जरा हैंग आउट करता है ये वहाँ से जा रहे हुती है पर हान उठता है उसके पास जाता है और उसे जबरदस्तिक हीस करता है अब सुन तम्माचा खड़ा कर देती है उसका बॉइफ्रेंड भी उसके स्वारी कहने के लिए कहता है हान कुछ भी बोल नहीं रहा होता और सिर्फ देख रहा होता है यहा यहाँ पर उसे सुन मिले थी उसे जगा पर जाकर बेट जाता है उसे सुन फिर से दिखती है तो उसका पीछा करने लग जाता है उसका क्या रूटिन है यह जान लेता है सुन जब लाबररी में होती है तो हान अपने फ्रेंड के साथ वहाता है हान का फ्रेंड एक वालेट ले सुनता है और यह सुन को स्पॉट कर लेता है सुन की पीछे-पीछे भागने लग जाता है सुन में बहुत दूर तक भागती है पर एक जगा वो रुख जाती है अब यह आदमी वालेट चेक करता है कहता है तो यहां तो बहुत सारे पैसे थे इसमें एक चेक भी था जो 10,000 ड सकती हो सुन कहती है कि मुझे कोन लोन देगा यह आदमी कहता है कि मैं कुछ लोगों को जानता हो जो तुम्हें लोन दे सकते है यह आदमी फिर गैंग के पास उसे लेकर आता है यहां पर एक कॉंट्रेक्ट वो साइन करती है जिसमें लिखा होता है कि अगर वो पैसे पे न आता है यहाँ पर जब पुलिस आता है तो उसका फ्रेंड मियोंग आगे जाता है और पुलिस को रिश्वत वेगरा देख कर आता है अब नेक्सिन में हम देखते हैं कि सुन गैंग के आदमी के पास है सुन पैसे नहीं दे पारे तो अब यह पूछता है कि तुम आप ग्या कर आते हैं यहाँ पर इस बिजनेस की में होती है इसे उसे छोप देते हैं यह लीडर सुन से उसका नाम बुश्चती है पर सुन अपना नाम बता ने रहे हूती है तो इससे बहुत मारती है इसके बाद सब कुछ करने लग चाती है जिस रॉम बेहों हो corazón करते है और उस्वार डिस्पले के लिए रख देते है रस्ते से एक आद्मे जाता है और Sun को discover the game ये दोनों फिर room में आ जाते है Sun ये करना नहीं चाहथी तो struggle करने लग जाती है जिस room में होते है इस room में एक बड़ा सा mirror होता है mirror के दुसरे side में Han सब कुछ देख रहा होता है पुछती है कि इसा तुम क्यों कर रही हो सुन के थी है कि मेरे फर्स टाइम पे मुझे मेरी boyfriend के साथ intimate होना है अब ये आरेंज गरवाया जाता है उसका boyfriend एक गाड़ी में उसके साथ होता है ये पुछता है कि आचानक तुमने मुझे क्यों बुलाया है सुन इसे हक करती है पर ये सब हान भी देख रहा होता है हान को जेलस मेंसुज होता है तो सुन के boyfriend के पास जाता है और उसे बहुत मारता है अब भी सुन हान को देख नहीं पाई है अब सुन की बॉस एक आदमी को जबरदस्ती उसके पास भेशती है हान उसके पास आता है और पूछता है कि तुम ये सब क्यों कर रही हो ये बहुत कहती है कि उसे उसकी ओकाद पता चलनी चाहिए इसके बाद ये आदमी सुन के साथ जबस्दस्ती इंटिमेट हो जाता है नेज दिन हान सुन के पास जाता है Sun को ड्राइंग करना अच्छा लगता है तो उसे एक ड्राइंग बुक को देखकर आता है Han अपने friends के साथ बैठा हूँ होता है इसमें से एक friend का नाम होता है Mewong Mewong कहता है कि ये बहुत ही beautiful है वो हमेशा से college girl को date करना चाता था सुन उसे बहुत ही पसंद है ये वो हान को कहता है सुन अपने रूम में अकेली होती है और ड्राइंग देख रही होती है हान मी मिरर के पीछे से उसे आउसर करता रहता है हम फिर दिखता है कि सुन के पास हान का फ्रेंड मियोंग आ जाता है मियोंग अब सुन के साथ intimate हो जाता है और कहता है कि मैं बहुत ही sorry हूँ मुझे लगता है कि मैं ही तुमारे इस situation के लिए responsible हूँ जो भी सब हुआ था यानि कि हान ने सुन को फसाया था यह सब कोछ वो सुन को बता देता है अब सुन बहुत ही जिर जाती है और हन के पास आती है इसे बहुत मारती है और वहाँ से चली जाती है हान अबने फ्रेंड पर बहुत ही जिर जाता है और एक बड़ी से बैट लेता है उसे मारने कोशिश करता है पर मारता नहीं मियोंग अपने फ्रेंड से कहता है कि मैं उसे लाइक करता हूँ, इसलिए मैंने उसे सब कुछ बता दिया, अब सुन बहुत ही दुखी हो जाती है, वो बहुत रोती है, उसकी बॉस जब उसके बास जाती है, तो सुन कहती है कि इस जगा पर मैं क्यों हूँ, तुम मेरे साथ ये सब क्यों कर रही हो, ये बॉस फिर जेट जाती है, और उसकी बॉड़ी उसे दिखाती है, बॉस के बॉड़ी पर भी बहुत सारे स्कार्स है, सुन की तरह ही इसने रेजिस्ट किया था, इसी वज़े से उसे बहुत मारा गया था, सुन अब बहुत दारूपी थी है, और तो सो जाती है रात में हान उसके पास आकर बैठ जाता है सुन थोड़ी सी उठती है और हान पर ही उल्टी करते थी है इसे बाद हान दूसरी औरत के साथ intimate होने के कोशिश करता है पर उसे गलत लगता है और वहां से चला जाता है निज दिन सुन जब रेडी होती है तो उसे ब इस लटकी की रूम में हो जाता है और सब को चेक करता है तो उसे वहां एक camera मिलता है ये camera हान की दूसरे friends यून ने लगा होता है इन सब लड़कियों के जोब वहां से युन को बहुत मारती है, यून जब वहाँ से चला जाता है, तो मियूंग हांग को समझाता है, वो कहता है कि इसके फाइदर को कैंसर है, इनकी इलाज के लिए बहुत सारे बैसे लगने वाले थे, इसी वज़े से इसने किया होगा, हान भी मैं फ्रेंड से बात कर रहाता है, वो कहता है कि क्या मुझे हान को जाकर बता देना चाहिए, कि मैं यून से बहुत प्यार करता हूँ मियून हान के पास जाकर कहे भी देता है, वो कहता है, यह सब कुछ सही रहा, तो मैं उसे शादी भी करने मैं लो तुम्हें उसके साथ जो भी किया इसके लिए मैं तुम्हें माफ कर दूँगा म्यून अब सुन के पास जाता है और अपनी सब फिलिंग्स उसे बता देता है सुन इस वर बिलिव नहीं करती सुन फिर कहती है कि अगर सत्चूस में तुम मुझसे प्यार करती हो तो मुझे यहां से बाहर निकलने में मदद करो मियून फिर सुन को बाहर निकलने में हेल्प करता है और सुन वहां से चली जाती है सुन अपने घर के पास ही होती है तभी हान उसे फिर से उठा लेता है मियून को जब पता चलता है कि हान सुन को लेने क से ही देख रहाता है जिस स्पोट पर वो बैठे हुए होते है तो फाड़ी हुई फोटोग्राप सुन को वहां मिलती है यह उठा लेती है और रख लेती है सुन हान को कहती है कि प्लीज मैं जाने दो पर हान उसे फिर से वापस लेकर आता है इस राद हान सुन के पास आता है यहां कर वो रोने लग जाता है रो रो कर ही सो जाता है हान के गैंग का जो ओरिजनल बॉस था यह जेल में गया था और वो छूट कर वापस आ चुका है यह जब एरिया में आता है तो सुन के पास जाना चाता है हान को है सही नहीं लगता तो अपने फ्रेंड को भेश कर और इस आदमी को मार डलता है अब बॉस कहता है कि तुम थोड़ी भी नहीं बदलियो उसे जॉब देकर वहाँ से चला जाता है बॉस ने प्रिटेंड तो किया है कि हान को उसने माफ कर दिया है पर एक्चुल में उसने उसे माफ नहीं किया होता एक आदमी को भेजता है जो एक बहुत बड़ा शीशा लेकर जा रहा होता है हान के बास जाकर उसके पेट में ही डाल देता है हान बहुत ही इंजोर्ड होता है पर उसे प्रॉपर मेडिकल अटेंशन मिल जाता है अब next in में हम देखते है कि यून और मियूंग ये दोनों फ्रेंड हैंग आउट कर रहे होते हैं वह आपर पुलीस हपता लेने के लिए आता है यून हर एक पुलीस को हेट करता है ये पूरी हेट पुलीस को पता चलती है यह पुलिस कहता है कि ऐसे मुझे क्यों देख रहे हो मि उन पुलिस को रोकता है और कहता है कि उसकी आखे ही वैसी है तुम इसे इग्नोर कर दो यून पुलिस पर बहुत ही जिट गया आता है तो रात में जाकर उस पुलिस को मार कराता है हान को जब ये बात पता चलती है तो उसे बहुत गुस्ता आता है यून अगर जेल में गया तो उसके बूरी लाइब बरबाद हो सकती है यून के फादर भी विमार रहते हैं उस पर हान को तरस आता है और यून की जगा पर अब हान जेल में जाने वाला है हान already jail में जा चुका है तो इस बार उसे फासी होगी हान को death row में डाल दिया जाता है सुन को हान के बारे में जब पता चलता है तो बहुत ही sad हो जाती है उसके बोस उसके पास आती है वो कहती है कि हान के वज़े से ही तुमारे साथ यह सब हुआ है और तुम उसके लिए sad हो क्या तुम उससे कुछ बात करना चाहती हो इसके बाद हम देखते है यून सुन को लेकर हान से मिलने के लिए आता है सुन उस पर जीड कर बोलती है कि यहाँ से अब तुमें बाहर निकलना है तुम इस तरह से मर नहीं सकते तुमने मेरी लाइव बरबात की है तुम यहाँ से बाहर निकलना होगा जब यून सुन को लेकर जा रहा होता है तो गाड़ी रोग लिता है तो कहता है कि आप तुम यहाँ से चली जाओ वो उसे फ्री करने वाला होता है पर सुन मानती नहीं सुनने बीच से जो फोटोग्राफ ली थी इसमें हान है और एक लड़की के साथ है यह वही लड़की है जो हान बीच में देख रहा था नेकसिन में हम देखते हैं कि इनके एरिया में और एक पुलिस हो जाए